Hello friends, I am Om Trivedi and you are watching Industry and Strategy with Om. So friends, in modern syllabus के अंदर क्या कुछ खास है, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं लगातार बदलते C A, C S, C M A के सिलेबस के बारे में। और खास करके इस वीडियो में लास्ट तक देखना, क्योंकि मैं डिस्कस करने वाला हूं कि सी एस सिलेबस दो हज़ार तेईस जो आने वाला है, जो प्रोपोज्ड है, जिसके ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चनियर I C S I ने लॉन्च किया था, उसमें क्या रियली कोई चेंज है दो तीन चीजों को छोड़ के, या सब कुछ पहले जैसा है, क्या है नया, क्यों है नया और क्या होंगे उसके इंपैक्ट आपके करियर एंड लाइफ के ऊपर, इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो लास्ट तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और बहुत सारे दोस्तों के साथ शेयर करना जरूरी है, क्योंकि इससे बात जो पते की होती है वो सब तक पहुंचती है, फायदा होता है आपका भी और मेरा भी। सो दोस्तों, अब बात करते हैं सिलेबस के बारे में। पुराने को डिस्कस करके कोई फायदा नहीं, हर एक बच्चे को पता है C S new syllabus twenty twenty three के अंदर क्या चेंजेज है। देखो, मोटे मोटे तौर पे अगर आप मेरे से पूछोगे, ये सिलेबस सब बच्चों ने सी एस के देख रखा होगा, आपको बताना चाहता हूं बेटा ऐसा है, सी एस जो अपना एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम है ग्रुप वन ग्रुप टू में कुछ मेजर चेंज नहीं है, सिर्फ एक चेंज है बच्चे, आपकी लाइफ में मैनेजरियल कम्युनिकेशन का एक पेपर इंटर कर गया है, बाकी सारा का सारा सिलेबस आपकी लाइफ में ऑलमोस्ट सेम है, कुछ ज्यादा नहीं है, कुछ चीजें कम हुई हैं, कुछ चीजें इंटीग्रेट हुई हैं। आपको मैनेजरियल कम्युनिकेशन अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। This is a new education policy twenty twenty का impact over your syllabus, you have to adjust with this, क्योंकि अभी जो नई एजुकेशन पॉलिसी आई है उसने तीन चीजों पे बहुत ज्यादा फोकस किया है। एक कम्युनिकेशन स्किल डेवलपमेंट पे, दूसरा स्ट्रेटेजिक स्किल्स, स्ट्रेटेजिक थिंकिंग को डेवलप करने को लेकर के, और तीसरा क्योंकि वो मॉडर्न इंडस्ट्री को रिक्वायर्ड होता है, एंड तीसरा system, information system, artificial intelligence, blockchain और ऐसी डेटा एनालिटिक्स की तमाम टेक्नोलॉजीज को आपकी लाइफ में डालने के लिए, आपको प्रैक्टिशनर बनाने के लिए उसका, क्योंकि आप law, audit, accounts, tax, F M किसी का भी प्रैक्टिस करो, अगर आपके पास टेक्नोलॉजी का बैकग्राउंड नहीं है तो आपको प्रैक्टिस करने में मुश्किल ही नहीं, आपको बहुत सारे बड़े बड़े प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। ये तीन चीजें फोकस में थी और इन्हीं तीन चीजों के बैकड्रॉप पे सी एस का ये सिलेबस हुआ है अमेंड। अब देखते हैं जरा फाइनल की तरफ आते हैं, प्रोफेशनल प्रोग्राम की तरफ आते हैं। ग्रुप वन में गवर्नेंस, रिपोर्टिंग, बोर्ड डायनामिक्स ठीक है, जी एस टी आ गया, indirect tax, secretarial audit, corporate restructuring, कोई बड़ा ड्राफ्ट नहीं, कोई बड़ा चेंज नहीं, ड्राफ्ट प्लीडिंग अपीयरेंस पहले भी होता था, डिस्प्यूट रिजोल्यूशन वगैरह कोई बड़ी बात नहीं, नॉर्मल। आपका जो सी एस का जो प्रॉपर, जो एकदम ट्रेडिशनल जो आपका बैकग्राउंड है वो पूरा का पूरा आ गया है। दो बड़े चेंज आपकी लाइफ में, जैसा मैंने कहा, modern industry and strategy and information system आपकी लाइफ में बहुत अंदर तक घुस गया है। आप कुछ भी करते हो, मॉर्निंग टू इवनिंग की सारी प्रैक्टिस इसके थ्रू होती है। तो फाइनल प्रोफेशनल फाइनल मतलब सी एस से निकलते निकलते आपके लिए जरूरी है कि आप ये स्किल्स अच्छे से सीख के जाएं। पेपर नंबर सेवन ध्यान से सुनना मेरे दोस्तों, cyber laws, all cyber laws, राइट, I T act हो उसके अंदर हो, या उसके अंदर ई कॉमर्स के लेकर के, ब्लॉकचेन को लेकर के, क्लाउड क्लाउड को लेकर के, तमाम तरह के जितने भी लॉज हैं, या कुछ और ऑनलाइन बैंकिंग गवर्नेंस उनको लेकर के जितने भी लॉज हैं वो सारे यहाँ कवर होंगे विद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। मतलब मोटे मोटे तौर पे यहाँ information system, modern enterprise information system, data analytics, reporting systems, machine learning, I O T etcetera, ये जो तमाम ब्लॉकचेन की technology, modern database management system, centralise E R P, ऐसी चीजों की डिस्कशन यहाँ होने वाली है। जो ऑर्गेनाइजेशन में ऑनलाइन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जो इस्तेमाल हो रहे हैं आज की डेट में, तमाम तरह के ए आई टूल्स आ गए, चैटबॉट्स आ गए, ऐसी सारी चीजें यहाँ पे डिस्कस होंगी। तो एक मेजर चंक आपके सिलेबस, आपकी लाइफ के अंदर आ गया पेपर नंबर सेवन। और दूसरा है, जो कि अभी इस पे कमेंट्स मांगे जा रहे हैं, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का मेनली ये पेपर है, स्ट्रेटजी एंड रिस्क मैनेजमेंट। ये सौ सौ नंबर के, because in industry without strategy you can't you know take decisions, you can't advise top management, and as a C S your major role is advisory role, and for that you need to be modern, you need to be smart, you need to be strategic with strategic thinking, you need to have out of the box thinking approach, and that's why I C S I has done a intelligent change. I will say welcome move by I C S I. I'm really happy for you guys, और इसलिए भी थोड़ा ज्यादा हैप्पी क्योंकि ये दोनों पेपर मैं C S professional में om trivedi आपको पढ़ाने वाला हूं। As you know, C A में हो, C M A में हो या C S के अंदर हो, ये मेरा एरिया ऑफ एक्सपर्टीज है। बड़े सारे रैंक होल्डर हमने दिए हैं, हाईएस्ट स्कोरर्स भी दिए। तो again in your profession I am going to play a major role guys. So I am really happy that this, because I am expecting this, क्योंकि after new education policy twenty twenty it was expected. It is nothing that something has come by you know deliberate effort of someone, but government's initiative. ये तो होना ही था, ऐसे मैं कह सकता हूं, क्योंकि नजर बदले, नजारे बदले, मौसम के इशारे बदले और इंडस्ट्री के इशारे बदले, इंडस्ट्री के इशारे बदले तो प्रोफेशन नहीं बदले, तो फिर आती है प्रॉब्लम्स। जब आप इंडस्ट्री में काम करते हो, अपने सीनियर से पूछना जो ऑलरेडी इन प्रैक्टिस है, इन प्रोफेशन है, आपको बताएंगे कि ये दोनों स्किल्स इतनी ज्यादा जरूरी है जितनी कि ऊपर वाली सारी स्किल्स रिक्वायर्ड है। सो, तीन चीजों पे special focus, executive and professional के ऊपर, managerial communication one, cyber law, artificial intelligence two, information systems, and third strategy and risk management. So guys see you. और कुछ बड़ी बात नहीं है, और मोटे मोटे तौर पे आपका सिलेबस चाहे इलेक्टिव हो चाहे कोई भी और पेपर्स हो, same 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 जो पहला चल रहा था वही पैटर्न है, कुछ बड़ा बदलाव नहीं है। जो ये तीन पेपर है, मैं कहूंगा यही बड़ा बदलाव है, बाकी तो माइनर एडजस्टमेंट्स हैं। कुछ जोड़ दिया, कहीं से कुछ रिड्यूस कर दिया, कहीं कुछ एडिशन कर दिया, कुछ पेपर वन को टू बना दिया, यहां से शिफ्ट करके पीछे भेज दिया, पीछे से आगे कर दिया। इनको मैं ओवरऑल सिलेबस में चेंज नहीं मानता हूं। चेंज का मतलब होता है कुछ नए पैटर्न्स एंड ट्रेंड्स का आना, जो आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहे। So I wish you all the best for these papers. Executive में आपको ये पढ़ना है, प्रोफेशनल में ये पढ़ना है, और प्रोफेशनल में दोनों पेपर मैं लेके आ रहा हूं आपके लिए। सो, इसके दोनों मॉड्यूल्स तैयार हो रहे हैं, दोनों के पेपर्स तैयार हो रहे हैं, दोनों के लेक्चर्स तैयार हो रहे हैं। और चैनल पे बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मेरा चैनल आपके लिए बहुत काम का होने वाला है, खास करके बदलती टेक्नोलॉजी और बदलती स्ट्रेटजी के ज़माने में आपको एक मॉडर्न टीचर का होना आपकी लाइफ में बहुत ज़रूरी है। Because अब सारे कोर्सेज, सारे प्रोफेशनल कोर्सेज आज नहीं तो कल विद इन अ ईयर सब इस पैटर्न पे चले जाएंगे। सीए इंस्टीट्यूट ने भी सिमिलर टाइप के चेंजेस किए हैं सीए फाइनल के अंदर, अब आप यहाँ प्रोफेशनल के अंदर देख रहे हैं, और सीए में भी हो रहे हैं बदलाव, वहां भी डेटा एनालिटिक्स और तमाम स्ट्रेटजी के पेपर आ रहे हैं। आने वाले समय में ये पेपर बढ़ेंगे आपकी लाइफ में, इनकी प्रैक्टिस बढ़ेगी क्योंकि इंडस्ट्री को रिक्वायर्ड है, इंडस्ट्री की डिमांड है। सो हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, जिंदगी जीते रहो, अपना, अपनों का, अपने दिल का बहुत सारा ख्याल रखो। You are watching modern industry and strategy with Om Trivedi. See you in cyber laws and artificial intelligence and strategic management and risk management paper. Again, the same channel with all the lectures. All the best.